सिल्वर के ऊपर एनालिसिस करेंगे कि आने वाले वीक में सिल्वर के ऊपर क्या मूवमेंट देखने को मिल सकती है। ये जो एनालिसिस रहेगा ये weekly analysis रहेगा, यहाँ पे कोई भी इंट्राडे का रिकमेंडेशन नहीं है। आपको intraday लेवल चाहिए तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करिए, one of the best analysis एकदम फ्री प्रोवाइड कराता हूँ, कोई भी चार्जेस नहीं है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, बिल्कुल ज्वाइन कर लीजिए। और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन होने में किसी को कोई भी इशू आ रहा है तो nine seven nine seven double seven three two one nine इसके ऊपर मुझे व्हाट्सअप कर लीजिए, मेरा टीम आपको जरूर हेल्प करेगा। रही बात, सबसे पहले हम डॉलर इंडेक्स के ऊपर यहाँ पे एनालिसिस करेंगे, उसके बाद यहाँ पे mcx यहाँ पे मेगा के ऊपर एनालिसिस किया जाएगा। रही बात लास्ट ट्रेडिंग सेशन में देखोगे तो सबसे पहले तो बहुत तगड़ी गिरावट देखने को मिली, लेकिन यहाँ पे देखोगे तो क्लोजिंग बेस पे रिकवरी भी देखने को मिला था। रही बात आने वाले दिनों में क्या मूवमेंट देखने को मिल सकती है, टेक्निकल बेस के ऊपर यहाँ पे एनालिसिस करेंगे, साथ में साथ साथ ट्रेंड लाइन और सपोर्ट रेजिस्टेंस का हेल्प लिया जाएगा। जो भी एनालिसिस कर रहा हूँ कोई भी न्यूज़ का एनालिसिस नहीं कर रहा हूँ, और होल्डिंग बेस कम से कम दो से लेकर तीन महीने का व्यू है, तभी ये एनालिसिस आपके लिए प्रॉफिटेबल रहेगा। रही बात यहाँ पे देखोगे तो लास्ट ट्रेडिंग सेशन में आधे परसेंट की जंप देखने को मिली थी। लगभग लगभग यहाँ पे बॉटम की बात करेंगे तो 18 डॉलर के आसपास बहुत ही स्ट्रांग यहाँ पे सपोर्ट निकल के आ रहा है। यहाँ पे एक बार, दो बार, तीन बार और चार बार टच किया था, उसके बाद इसके नीचे मतलब डॉलर में नीचे जाना नहीं चाहता है। और जब यहाँ पे आया था 18 डॉलर के आसपास, दो तीन बार टच करने के बाद बढ़िया सी रैली दिया था, लगभग लगभग 24.50 डॉलर तक आपको यहाँ पे बाइंग देखने को मिला था। रही बात यहाँ पे परसेंटेज की बात करेंगे तो कितने परसेंट की रैली अभी तक दे चुका है, तो यहाँ पे देखोगे तो 38% के आसपास यहाँ पे ऑलरेडी रिकवरी सिल्वर के ऊपर डॉलर इंडेक्स में देखने को मिल चुकी है। तो आने वाले दिनों में क्या करके चलना चाहिए, तो यहाँ पे देख लीजिए सपोर्ट रेजिस्टेंस के बेस के ऊपर देखोगे तो ये स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है 24.50 के आसपास, और सपोर्ट की बात करेंगे तो twenty four, twenty two point five zero के आसपास एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट निकल के आ रहा है। इसी रेंज के बीच में काफ़ी दिन तक यहाँ पे कंसोलिडेशन किया और उसके बाद गिरावट देखने को मिली थी। लगभग लगभग ये दायरा देखोगे तो दो डॉलर का दायरा है, लगभग लगभग दो महीने तक इसी रेंज के अंदर आपको silver Trading करते हुए देखने को मिला था। अपसाइड का रेंज देख लीजिए 24.50 और डाउन साइड का रेंज देख लीजिए 22.50, इसी दो डॉलर के बीच में ट्रेडिंग करते हुए देखने को मिला था। और दो डॉलर के बीच का जो डिफरेंस है वो कितना परसेंट का है तो देख लीजिए ऑलमोस्ट ये सात परसेंट के आसपास इसका डिफरेंस निकल के आ रहा है। मतलब सात परसेंट के बीच में लगभग लगभग दो महीने तक यहाँ पे आपको ट्रेडिंग करते हुए देखने को मिला था। और जब यहाँ पे 22.50 के नीचे सस्टेन किया तो बहुत ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिली और 21 डॉलर तक आपको गिरावट देखने को मिली थी। तो आने वाले दिनों में क्या करके चलना चाहिए, तो कल का जो लो लगा था वहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट निकल के आ रहा है। तो ये जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है ये आने वाले दिनों में सपोर्ट का काम करेगा 20.80 के आसपास। तो अभी आने वाले दिनों में जिसको फ्रेश सेल करना चाहते हो तो 20.80 के जब तक नीचे सस्टेन नहीं करता है तब अभी आपको सेल की पोजीशन नहीं बनाना चाहिए। किसी ने यहाँ पे 22.50 के आसपास किसी ने सेल किया होगा तो यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग बनता है, थोड़ा बहुत करेक्शन जो हुई थी उसके रिकवरी तो आपको बनती है, लेकिन ध्यान में रखिए यहाँ पे फ्रेश बाई नहीं बनता जब तक 22.50 के ऊपर सस्टेन नहीं करता। जिस दिन 22.50 के ऊपर सस्टेन करेगा तब आप यहाँ पे बाई की पोजीशन बना सकते हो और अपसाइड के जो टारगेट मिलेंगे वो 24.50 तक मिलेंगे। अभी सेल की पोजीशन ये जो लेवल है स्ट्रांग सपोर्ट है, जब तक ये ब्रेकडाउन नहीं करता है तब तक आपको फ्रेश सेल की पोजीशन नहीं बनाना चाहिए। और जो ऑलरेडी सेल पे बैठे उसको पोजीशन एग्जिट करके आपको 20.80 के नीचे सेल की पोजीशन आपको दोबारा सेल की पोजीशन बनाना चाहिए। तो ये एनालिसिस रहेगा आने वाले दिनों में डॉलर इंडेक्स के ऊपर, क्योंकि यहाँ पे देख लीजिए जो शॉर्ट ड्यूरेशन का जो ट्रेंड था वो अप ट्रेंड था, तो थोड़ी सी करेक्शन देखने को मिली और ये जो सपोर्ट है ये जब ब्रेक करेगा तब अगेन आपको डाउन साइड में उन्नीस डॉलर तक भी गिरावट आपको देखने को मिल सकता है। तो ये एनालिसिस रहेगा आने वाले दिनों में डॉलर इंडेक्स के ऊपर। अभी हम बात करेंगे सिल्वर मेगा की। तो सिल्वर मेगा में देखोगे तो उसके कंपेयर टू देखोगे तो उतनी गिरावट आपको देखने को नहीं मिली है जितनी आपको यहाँ पे डॉलर इंडेक्स में देखने को मिला था। तो यहाँ पे देख लीजिए सपोर्ट रेजिस्टेंस की बात करेंगे, लास्ट वीडियो में ऑलरेडी बता चुका हूँ कि आपको 66,500 के नीचे यहाँ पे सस्टेन करता है तो आप सेल की पोजीशन बना सकते हो और आपको जो टारगेट रखना है वो मैंने बोला था कि आने वाले दिनों में तिरसठ हज़ार तक भी गिरावट देखने को मिल सकती है। तो यहाँ से ध्यान में रखिए जो सेल साइड बैठे बिल्कुल पोजीशन होल्ड करिए, यहाँ पे आपको एग्जिट करने की ज़रूरत नहीं है। जिस दिन ये आपको 66,500 के ऊपर सस्टेन करेगा तभी आपको पोजीशन एग्जिट करना है। अभी जो सेल पे बैठे हो तो पोजीशन होल्ड कर सकते हो, लेकिन ध्यान में रखिए इस लेवल पे सेल फ्रेश सेल नहीं करना है। जो फ्रेश सेल करना चाहते हो वो वेट कर लीजिए, जब तक ये लो ब्रेक नहीं करता है तब तक आपको यहाँ पे अगेन सेल की पोजीशन नहीं बनाना है। तो यहाँ पे फ्रेश सेल करना चाहते हो तो ध्यान में रखिए यहाँ पे चौंसठ हज़ार पाँच सौ के नीचे जब सस्टेन करेगा तब आपको सेल की पोजीशन बनाना है। सिक्सटी फोर फाइव हंड्रेड के नीचे आप सेल की पोजीशन बनाइए। स्टॉप लॉस आप सिक्सटी सिक्स फाइव हंड्रेड दो हज़ार पॉइंट का यहाँ पे स्टॉप लॉस रहेगा और आने वाले दिनों में जो टारगेट रहेंगे वो तिरसठ हज़ार तक के लिए पोजीशन आपको होल्ड करना है। लेकिन आपको सेल की पोजीशन कब करना है, यहाँ पे चौंसठ हज़ार पाँच सौ के नीचे जब सस्टेन करेगा तभी आपको यहाँ पे सेल की पोजीशन बनाना है। और जो ऑलरेडी सेल पे बैठे बिल्कुल पोजीशन होल्ड करिए with the stop loss of sixty six five hundred के स्टॉप लॉस के साथ कंटिन्यू आप सेल साइड होल्ड करिए with the target of sixty three तक होल्ड कर सकते हो। अभी बात करेंगे जो फ्रेश बाय करना चाहते हैं वो कहाँ पे बाय कर सकते हैं, तो इस लेवल पे बिल्कुल बाय की सलाह बिल्कुल नहीं है जब तक वो सिक्सटी सिक्स फाइव हंड्रेड के ऊपर सस्टेन नहीं करता। जिस दिन वो सिक्सटी सिक्स फाइव हंड्रेड के ऊपर सस्टेन करेगा उसी दिन आपको यहाँ पे बाई की पोजीशन बनाना है। तब तक आपको वेट एंड वॉच कर लीजिए। अभी यहाँ से बॉटम से रिकवरी देखने को मिली है, इसका मतलब ये नहीं कि इसका ट्रेंड चेंज हो गया, क्योंकि मार्केट के अंदर क्या होता है, गिरता है थोड़ा सा रिट्रेस करता है, फिर गिरता है थोड़ा सा रिट्रेस करता है, फिर गिरता है रिट्रेस करता है, फिर गिरता है, फिर रिट्रेस करता है। इस तरीके से आपको गिरावट देखने को मिलती है। बाइंग में क्या होता है, जैसे ऊपर जाता है फिर थोड़ी गिरावट, फिर ऊपर जाता है फिर गिरावट, फिर ऊपर जाता है फिर गिरावट, थोड़ी सी ऊपर जाता है फिर गिरावट, थोड़ा ऊपर जाता है फिर गिरावट, इस तरीके से उसका ट्रेंड होता है। इसको बोलते हैं अप ट्रेंड। लेकिन अपने हाई को ब्रेक नहीं कर, अपने लो को ब्रेक नहीं करता, उसको बोलेंगे अप ट्रेंड। और डाउन ट्रेंड में अपने हाई को ब्रेक नहीं करता, उसको बोलेंगे हम डाउन ट्रेंड। तो यहाँ पे जिसको फ्रेश बाई की पोजीशन बनाना है तो कम से कम सिक्सटी सिक्स फाइव हंड्रेड के ऊपर सस्टेन करेगा, तभी आपको बाई की पोजीशन यहाँ पे बना सकते हो। अभी बात करेंगे जो ऑलरेडी बाई पे बैठे उनको होल्डिंग पे है, उनको अच्छा खासा लॉस हो रहा है, वो कहाँ पे एवरेज कर सकते हैं। तो ध्यान में रखें, जब तक वो 63 तक नहीं आता है तब तक आपको पोजीशन यहाँ पे ऐड नहीं करना है, वेट एंड वॉच कर सकते हो। और आपको पोजीशन ऐड ही करना है तो आप सिल्वर बीच के साथ भी जा सकते हो। Silver beach one of the best ETF है, आपको यहाँ पे आप पोजीशन होल्ड कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे एवरेज मत करिए। एवरेज करना है तो आपको सिल्वर बीच में कर सकते हो। सिल्वर बीच भी सेम यहाँ पे एम सिक्स ऑफ सिल्वर है, सेम उसकी जैसे परसेंटेज में मूवमेंट करेगा तो वहाँ पे भी उतना ही मूवमेंट करेगा। तो ये एनालिसिस है आने वाले दिनों में सिल्वर मेगा के ऊपर और साथ में डॉलर इंडेक्स के ऊपर। जो भी एनालिसिस बताया टेक्निकल बेस के ऊपर बताया। फर्स्ट टाइम विजिट करो, कोशिश करिए चैनल को सब्सक्राइब करने की। डेली बेस के ऊपर intraday लेवल चाहिए तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करिए। One of the best analysis एकदम फ्री प्रोवाइड कराता हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मिलती है नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।